प्रिय विद्यार्थियो, मैं सौनकिय मेडू, क्रैस्ट चर्ट कान्वेंट इस्कूल का डर्वार। डिजीनल क्लास में आपका स्वावत है, प्रिय विद्यार्थियो, मैं हिंद्य टीचर। आज मैं आपको आपठित बोद की विशन में बताना चाहते हैं। आप समझें। वैसे आप समझदार हैं, आप समझ गए होंगे। आपठित क्या होता है, आपठित किसैं कहते हैं, आपठित बोद कें किलाता है जिसको हमने पढ़ा नहीन है, जो हमने पढ़ा नहीं गया और हमारे सामझे आगया। जो हमारे बुक से याने हमारे स्वेवस से नहीं है वो अलग से है तो इसको कहते है आपधित मोर आपधित मोर बिना पढ़ा लिखा है ये कविता भी हो सकती है और ये क्या है गद्ध भी हो सकता है यह हमारे आधिए गद्धानस है या पैरा आता है और अपधित पद्धानस जाता है पद्धानस के वी جशार नायन पांच आन एक पद कहले लिए उसमें सी क्या होता है हमें उसको द्यान और बांद बाएन जाये उसके नीचे कुछ परश्णे देखे रहते हैं तेन प्रश्णों का समस्bos bubble parties के ऊसे ज़ेना पड़ता है उस Award को मैं को नहीं बैंता हूँ आपको नेछे करते हैं कि जोगी हो सक बाल वार बता जाता है एसा भी होता है सबसें अब ये जिए फियादा है कि इसका इस पर्याग्वाची कि वी दिया रहता है उसमें लिद्या नहीं है तो परियाग्राची आप जो पूछा रहता है वो बताना होता है अब देखिए इसमें ध्यान रखने हो कि कुछ बातें में रहती हैं आपके गद्धान्स और पद्धान्स को एन अधिक बाद एक से अधिक वाद हमें ध्यान पूरक पढ़ना चाहिए ताकि पिवित श्रैनी के प्रश्णों के उत्तर ह पूछा जाता है परियावाची पूछ रिये जाते हैं या उसका बिलोग सब्ध पूछा जाता है प्रश्णों तर पूछे जाते हैं सीर्सक आपठित अव तरण में ही निहित होता है जो सीर्सक रहता है तो पेरा में ही निहित होता है सीर्सक केंद्री भाव को समयटे सिर्सक टों कैना चाहिए सिर्सक Weel Sождis सिर्सक एक यार मिव्र दूरतों की जैसे एंध़ को कि आया समझ में नहीं तो आपको God Pack Pack committee दें है decision कि नहीं है और साला कटैसा छिए वहता है सिर्सक जुन पता से चलिया ता कि यह प hatte इसके आधादा मरें निखाए हुआ जो सारांस रहता उसे अपने मन के भावन के दौरा ब्यक्त करते है ए रेखां के यह जाएक我就 जो रेखांके थे उन पर हमें विशेश द्यान देना चाहिए। आसाई कि अंदरगत आउतरण में आए मुख के बातियों को अपने सब्दों में समझना चाहिए। यह क्या दिया है तो अपने विचार से समय न चाहिए यह नहीं कि उस्तक की भासा में ही हमको लिखना है। प्रश्नों के उतर लिखते समय हैं मूल आउतरण की सब्दों का ही प्रियोग करना चाहिए। आया समझ में यह दी समय सीमा दी गई है तो उसका ध्यान रखना चाहिए। जैसे दिया गया है इसका सारांस 20 सब्दों में लिखें। 20 से से पर 25 कर सकते हैं और ऐसा ने कि 50 सब्दों में लिखें। जितना है आपको दिया नहीं गया उससे आप ज्यादा लिखें। तो ऐसा नहीं होगा। निर्देश की अंसार ही उत्तर देकर अनावश्य विस्तार से बचना चाहिए। आया समय में जिस तरह संशेपन दिया रहता है तो संशेपन का अर्थ इसी गद्दांस से है चिप्तिकरण यानि इसमें छोड़ी रूप में लिखना होता है। आया आपको अम मैं एक आपको गद्दांस पढ़के बताते हूं। उस गद्दांस को आपको लिखना है। शमय ना है कि गद्दांस होता क्या है। कई बार नक्षप्राप्ति के लिए अनेक प्रयास करने पर भी शखलता मिलती है। इसमें मन में निरासा का भाव जब्दांस हो जाता है। मर्ण को नीरासा का भाव जाता है। मन में निरासा का भाव जब्दांस हो जाता है। उसमी feeling जीवन में आसदी रहते हैं, वही विब्द्दरिश्था रिष्थित्यों में ये लक्षप्राति में सक्ष्ण những हो शकते है। अब प्रशन देखें इसके नीचे निरासा का भाव क्यों जाक्रत हो जाता है तो इसमें लिखा है निरासा का भाव क्यों हो जाता है लक्ष प्राप्ति के लिए किये दे प्रयाशों के बाद भी आज सख़त हो जाने के कारण निरासा का भाव जाक्रत हो जाता है निरासा का व्यक्ति में क्या प्रभाव पड़ता है तो इसमें दिया है निरासा व्यक्ति को आप्रिसन और आसांत करती है उसकी चित्तन सक्टी को भी कमजूर कर देती है निरासा के साथ अन्य कौन कौन सी गुराईया है बिद्धास के साथ हींता आसोरक्षा के भाव गरती है और ब्यक्तियों ब्यक्ति तनाव में घृज़ाता है मन में आसा का भाव कहा रखने चाहिए, आसा मन में उठाए का भाव परती है तथा विप्रीत परिश्टितियों में लट्छ तक पहुचने की शक्ति प्रदान करती है अब इस प्रदान्स का उचे't सीरसक क्या है? तो ऊचे't सीरसक हुआ आसा का भाव आया समझ में, तो इसी में पूरे प्रश्णों के उत्तर दिये रहते हैं, इसी तरह हमारा पध्धांस होता है, तो पध्धांस भी आप धून सकते हैं, क्योंकि उसी में प्रश्ण में रहता है, उसी में सिर्शक का पता चल जाता है, पूरा उसी में रहता है, तो विड़ा आ आपने आपड़ेत गद्धास और आपड़ेत पद्धास दोनों समय दिये, ये कमीता में आता है और ये गद्ध में आता है, इसके प्रश्चतर आपको उसी पेरा में चल जाएंगे, धन्डवाओं